नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, हर महीने की तरह दिसंबर का महीना मीन राशि वालों के लिए कैसा गुजरने वाला है, ये जानकारी हम आपको देने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि मीन राशि वालों के बृहस्पति तीसरे स्थान में हैं, उनकी दृष्टि सप्तम स्थान में है, ग्यारहवें स्थान में है। तो बृहस्पति भाइयों के साथ, मित्रों के साथ अच्छा मेल रखेंगे, पति पत्नी के बीच और अपने दैनिक व्यापार के अंदर अच्छा लाभ देंगे। इसके अलावा धन के आने के रास्ते खोलेंगे। शनि आपके बारहवें घर में है, आपके शनि की साढ़े साती भी चल रही है और शनि बारहवें घर में भी है। खर्चों को कंट्रोल रखें, अन्यथा इस समय पर कोई कर्जों में आप फंस सकते हैं। धन और कुटुंब के अंदर किसी न किसी प्रकार का जो है नुकसान हो सकता है। बाकी राहु आपके लगन में है, तो राहु मीन राशि के अंदर विद्यमान है, आपकी राशि में विद्यमान है। मस्तिष्क को इधर उधर भटका सकते हैं, निर्णय आप गलत ले सकते हैं, जिसके कारण से नुकसान जो है हो जाए और बाद में जाकर के आपको पछतावा हो। पति पत्नी के बीच देखिए, ये मत कहिएगा कि आप डरा रहे हैं, ये जो ग्रहों की स्थिति है उसका जो परिणाम जैसा है वैसा ही मैं बोल रहा हूँ। पति पत्नी के बीच कुछ संबंध बिगड़ सकते हैं या पत्नी का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। दो पार्टनरों के बीच में झगड़ा इस समय पर हो सकता है, तो उसका जो है आपको ध्यान रखना चाहिए। और अगर आप महिला हैं, गर्भवती हैं और इस महीने में मंगल आपके पंचम स्थान में है, गर्भस्राव हो सकता है, गर्भपात हो सकता है, तो मंगल का दान करके इस समय को पार करें। 21 तारीख तक का खतरा है, 21 तारीख के बाद में कोई खतरा नहीं है। तो ये मैंने आपको जानकारियां दी। अब मैं आपको जानकारी देने का प्रयास करता हूं दैनिक राशिफल। अब आपके 1 2 3 4 5 6 ये जो है 6 दिन आपके लिए सर्वश्रेष्ठ हैं। लाभ ही लाभ है, यात्रा भी होगी, लंबी यात्रा भी होगी, उसमें भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। भाग्य की वृद्धि में ये जो है सहायक होगी, कर्म की वृद्धि होगी, व्यापार की वृद्धि होगी और कोई सरकारी काम आपका उलझा हुआ बन सकता है। बाकी कोई भी चाचा ताऊओं से या परिवार के जनों से आपको अनायास कोई लाभ हो सकता है। तो ये आपको मैंने जानकारी दी। अब सात आठ तारीख, इसमें आपको काफ़ी सतर्क रहना होगा, कोई भी नुकसान हो सकता है, इन्वेस्टमेंट और देन लेन ना करें। बाकी नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह ये भी तारीखें आपके लिए बहुत ही सुंदर, सुखद और अच्छा परिणाम देने वाली हैं। परिवार के अंदर अच्छा माहौल जो है ये बने बनाने वाली हैं और नए आगंतुक का के कारण से आपके परिवार में खुशियों की लहर दौड़ेगी और मित्रों का अच्छा सहयोग मिलेगा, भाइयों का अच्छा सहयोग मिलेगा। अट्ठारह उन्नीस तारीख, इसके अंदर सोलह सत्रह तारीख, तो सोलह सत्रह तारीख में अकारण कोई चिंता आपको व्याप सकती है, उसके लिए थोड़ा सा धैर्य रखें। बाकी अट्ठारह उन्नीस तारीख विद्यार्थियों के लिए, इंटरव्यू वालों के लिए बहुत बढ़िया है। बाकी जितने भी लोग हैं, चाहे वो किसान हैं, कृषक हैं, मजदूर हैं, व्यापारी हैं, हर किसी के लिए ही बढ़िया है। बीस इक्कीस बाईस तारीख के अंदर अपनी वाणी और व्यवहार पर कंट्रोल रखना होगा, वरना कोई विवाद आपके किसी के साथ में आपका विवाद हो सकता है, बढ़ सकता है, इसलिए आपको शांत रहना चाहिए। तेईस चौबीस तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया है। पति पत्नी, प्रेमी प्रेयसी और साझेदार, इन सब के बीच में व्यापार का भी जो है अच्छी स्थिति इस समय पर बनेगी, लेकिन तेईस चौबीस तारीख आपको सावधान रहना होगा, इसमें आपका स्वास्थ्य डगमगा सकता है। छब्बीस तारीख से लेकर के इकतीस तारीख तक जितने भी रुके हुए कार्य हैं ये आपके पूर्ण हो सकते हैं, आपको लाभ होगा। लंबी यात्रा और भाग्य की वृद्धि और कारोबार में वृद्धि और कोई नई नियुक्ति या पदोन्नति ये भी जो है संभव है। तो ये जानकारियाँ मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके अपने जन्म की तारीख, महीना, सन, समय और जन्म स्थान, इनकी आवश्यकता होती है, तो ये जानकारी लेकर के और आप लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।